आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट की क्या संभावित कट ऑफ रह सकती है। साथ ही दोस्तों हम डिस्कस करेंगे कि जिन भी कैंडिडेट के अच्छे खासे नंबर आ रहे हैं उनको एनटीपीसी सीबीटी 2 में कितना सेफ स्कोर करना चाहिए ताकि आप लोग एनटीपीसी सीबीटी 2 को अच्छी तरह से क्रैक कर पाएँ। सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Pariksha Talk पर। दोस्तों सबसे पहले तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि एनटीपीसी सीबीटी 2 के बाद आप लोगों को किस प्रकार साइको एग्जाम देना है, किस प्रकार आप लोग को डीवी देना है और मेडिकल किस प्रकार देना है, उस सभी की संपूर्ण जानकारी आप लोगों को हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। और दोस्तों हमारे Teligram channel को जरूर ज्वाइन करें क्योंकि वहां भी मिलती है आप सभी को गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन। तो लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, तो वहां जाकर आप Teligram channel को जरूर ज्वाइन करें। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट की संभावित कट ऑफ, देन उसके बाद हम एनटीपीसी सीबीटी 2 के सेफ स्कोर के बारे में बात करेंगे। दोस्तों सबसे पहले हम बात करें एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट की संभावित कट ऑफ। तो दोस्तों मैं आप सभी को रो मार्क्स के बेसिस पर आप सभी को बताने वाला हूं कि कितने रो मार्क्स पर आप लोगों का Selection हो जाएगा। दोस्तों आप किसी भी जोन से हो कोई दिक्कत नहीं है, जितने नंबर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं अगर इतने नंबर आप लोग के आ रहे हैं तो 100% आप सीबीटी फर्स्ट को क्वालिफाई कर जाओगे। और दोस्तों अगर आप चाहते हो अपने स्वयं बोर्ड का कट ऑफ के बारे में तो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर अपना जोन, आपकी कैटेगरी और एग्जाम डेट के साथ कमेंट करें। मैं आप लोगों को कमेंट बॉक्स के अंदर वहीं जवाब दे दूंगा कि आपके जोन की क्या कट ऑफ जा सकती है संभावित, तो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर लिख सकते हैं। वैसे तो दोस्तों आप सभी को पता है जो कट ऑफ है वो जोन वाइज वेरी करेगी। किसी भी जोन की कट ऑफ आप लोग को ज़्यादा देखने को मिलेगी तो किसी जोन की कट ऑफ आप लोग को कम देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों जो कट ऑफ मैं आप लोग को बताने वाला हूँ अगर इतने नंबर आते हैं तो आसानी से आप किसी भी जोन की कट ऑफ को क्लियर कर जाओगे। दोस्तों अगर मैं आप लोग को मोटा मोटा बात करूं तो अगर जनरल कैटेगरी के अंदर आप सभी के अगर 60 प्लस नंबर आ रहे हैं तो आप आसानी से सीबीटी फर्स्ट को क्लियर कर जाओगे किसी भी जोन से हो। तो जनरल कैटेगरी के लिए 60 प्लस नंबर। और दोस्तों अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी के लिए तो 56 प्लस अगर आपके नंबर आप बैठ रहे हैं एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट के अंदर तो आसानी से आप सीबीटी फर्स्ट की जो एग्जाम है उसको क्लियर कर जाओगे। दोस्तों अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए तो 54 प्लस अगर जिसके नंबर बैठ रहे हैं तो आसानी से सीबीटी फर्स्ट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों अगर हम बात करें एससी कैटेगरी के लिए तो लगभग 51 प्लस नंबर आपके बैठे रहे हैं तो वो क्लियर हो जाएगा। और अगर एसटी कैटेगरी के दोस्तों हो आप तो 47 प्लस पर आसानी से आप सीबीटी फर्स्ट की जो एग्जाम है उसको क्रैक कर जाओगे। दोस्तों अगर आपके इतने नंबर बन रहे हैं एनटीपीसी सीबीटी फर्स्ट के अंदर तो 100% आप किसी भी जोन से हो सीबीटी फर्स्ट की जो एग्जाम है वो आसानी से आप लोगों की क्लियर हो जाएगी। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन के अंदर आप लोगों को कम से कम 10 से 12 नंबर बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं अगर आप लोग की हार्ड शिफ्ट है तो। तो आसानी से दोस्तों आप लोग के इतने नंबर पर सीबीटी फर्स्ट क्लियर हो जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद तो ये करता हूं कि आप लोगों के कम से कम इतने मार्क्स तो आ रहे होंगे जितना मैंने आप लोगों को बताया है।
दोस्तों ऐसा मौका बार बार देखने को नहीं मिलेगा। अभी भी दोस्तों अगर अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है आप लोगों ने, तो लगभग आप लोगों के पास 40 से 45 दिन है, आप एक बेहतरीन तैयारी कर सकते हो अगर आपने अभी तक तैयारी शुरू नहीं की है तो। ऐसा मौका बार बार देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों एक बात मैं आपको क्लियरली बोल दूं कि NTPC CBT 2 का जो एग्ज़ाम है वो जो टाइम दिया गया है सरकार के द्वारा उसी टाइम पर होगा, उससे आगे पीछे देखने को नहीं मिलेगा। ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम है वो बेशक दोस्तों उसकी डेट आगे बढ़ सकती है, लेकिन NTPC CBT 2 अपने तय टाइम पर होगा। तो आप लोगों के पास लगभग 40 से 45 दिन है, तैयारी को शुरू कर दीजिए। अगर आपने अभी तक तैयारी शुरू नहीं किया है तो रिजल्ट का वेट मत करिए। जो नंबर मैंने आप लोगों को बता दिए उससे ज़्यादा कट ऑफ आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी किसी भी कंडीशन के अंदर। अब दोस्तों बात करते हैं कि जिन भी कैंडिडेट के अच्छे खासे नंबर आ रहे हैं और वो NTPC CBT 2 की तैयारी शुरू कर दिए हैं तो उनको कितना safe score करना चाहिए CBT 2 के लिए, ताकि आप लोगों को एक फाइनल पोस्ट मिल सके। दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि NTPC CBT 2 के अंदर जो फाइनल कट ऑफ जाने वाली है उसके लिए आपको ज़बरदस्त मेहनत करनी होगी। दोस्तों आप देखिएगा कि NTPC CBT 2 के अंदर बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। तो दोस्तों कंपटीशन इतना टाइट हो जाएगा कि आप पूछो मत ही, बहुत ज़्यादा कंपटीशन आप लोगों को देखने को मिलेगा आपकी NTPC CBT 2 के अंदर। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आप सभी को मोटा मोटा आइडिया देने वाला हूं कि कितनी क्या कट ऑफ जा सकती है पोस्ट वाइज। और दोस्तों किंतु परंतु करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर किसी भी कैंडिडेट को कट ऑफ ज़्यादा लगती है तो वो लगे, क्योंकि दोस्तों कंपटीशन इतना हाई रहने वाला है कि आप पूछे मत, बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिलेगा आप लोगों को NTPC CBT 2 के अंदर। तो जो नंबर दोस्तों मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, आपके मॉक टेस्ट में कम से कम इतने नंबर आ रहे हैं तो आप 100% CBT 2 की जो कट ऑफ है वो क्वालिफाई कर जाओगे। दोस्तों सबसे पहले आप सभी को ये पता होना चाहिए कि NTPC CBT 2 के अंदर पोस्ट कौन कौन सी है। दोस्तों NTPC CBT 2 के अंदर एक तो आप लोग की ट्वेल्थ पास वाली पोस्ट है, जो ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट हैं एक तो उनके लिए है, जिसके अंदर ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों सेकंड पोस्ट दोस्तों वो है जिसमें सिर्फ आप लोगों को CBT 2 का एग्जाम सिर्फ वही पास करना है, जैसे गार्ड वगैरह की एग्जाम हो गई। और दोस्तों तीसरी पोस्ट आप लोग की वो है जिसमें आप लोगों को CBT 3 भी देना पड़ेगा, यानी कि दोस्तों जिस भी पोस्ट के लिए आप लोग को टाइपिंग देना होगा तो आप उसमें टाइपिंग दीजिए, और जिस टेस्ट के लिए आप लोग को साइको देना है आप उसमें साइको दीजिए। तो दोस्तों इन तीनों ही पोस्ट के हिसाब से मैं आप लोगों को सेफ स्कोर बताने वाला हूं कि कितना आप लोगों को सेफ स्कोर करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें कि ट्वेल्थ वाली जो पोस्ट है उसमें उसके क्वालिफाई करने के लिए आप लोगों को कितने मार्क्स लाने पड़ेंगे, तो दोस्तों कम से कम आप लोगों को 120 में से 95 प्लस का टारगेट लेके चलना है ट्वेल्थ वाली पोस्ट को पाने के लिए। तो ट्वेल्थ वाली जो दोस्तों पोस्ट है इसमें TCTT वगैरह है, तो उसके लिए दोस्तों कम से कम 120 में से 95 प्लस क्वेश्चन आप लोगों के राइट होने चाहिए 100% एक्यूरेसी के साथ। तो इतने नंबर आपके अगर मॉक टेस्ट में आ रहे हैं तो दोस्तों आप ड्रीम कर सकते हो NTPC CBT 2 की ट्वेल्थ पास वाली पोस्ट को हासिल करने के लिए।
दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर जब भी हम बनाएंगे तो उसके अंदर हम पूरा डिस्क्राइब करेंगे कि आप लोगों की कैटेगरी वाइज कितने कट ऑफ देखने को मिल सकती है, हर एक पॉइंट, हर एक पोस्ट के बारे में डिस्कस करेंगे किस पोस्ट की क्या कट ऑफ जा सकती है। तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो में सिर्फ मैं आप लोग को मोटा मोटा आइडिया देने वाला हूं कि ट्वेल्थ पास वाली जो पोस्ट है उसके लिए कम से कम आप लोगों को 95 प्लस का टारगेट लेकर चलना है 120 में से। दोस्तों अब बात करते हैं ऐसी पोस्ट के बारे में जिसमें आप लोगों को सीबीटी थ्री भी देना है, यानी कि दोस्तों आप यूँ कह लीजिए जिस पोस्ट में टाइपिंग है तो उसमें आप लोग को टाइपिंग देनी है और जिस पोस्ट में आप लोग को साइको देनी है उसमें आप लोग को साइको देनी है, जैसे जैसे आपके स्टेशन मास्टर के जो पोस्ट होगी उसके अंदर। तो दोस्तों इन पोस्टों के लिए कम से कम आप लोगों को 80 से पिचासी मार्क्स लेके आने हैं 120 में से, तब जाकर आप जो नेक्स्ट लेवल है सीबीटी टू के बाद उसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे। तो कम से कम आप लोगों को 120 में से 80 से पिचासी प्लस टारगेट लेके चलना है अभी सही। अपने मॉक टेस्ट में दोस्तों कम से कम आप लोग के 80 से पचासी नंबर आने ही चाहिए, तब जाकर आप ये दावा बोल सकते हैं कि हाँ मैं स्टेशन मास्टर की जो पोस्ट है उसको हासिल कर सकता हूँ, या फिर जो टाइपिंग वाली पोस्ट है उसको मैं क्लियर कर सकता हूँ। तो 80 से पचासी नंबर आप लेके चलिए। अब दोस्तों बात करते हैं उस पोस्ट के लिए जो कि काफ़ी फेमस है, गुड्स गार्ड की पोस्ट। दोस्तों इस पोस्ट की जो ड्रीम होती है, हर एक कैंडिडेट की ड्रीम होती है कि उसको गुड्स गार्ड की पोस्ट मिले, क्योंकि दोस्तों काफ़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है गुड्स गार्ड की पोस्ट। तो उस पोस्ट के लिए दोस्तों कम से कम आप लोगों को 95 प्लस का टारगेट लेके चलना है 120 में से। तो दोस्तों वो पोस्ट जिसमें सिर्फ आप लोग को सीबीटी टू का एग्जाम क्वालिफाई करना है, then उसके बाद आप लोग को जॉब मिल जाएगी। तो 95 प्लस का टारगेट आप लोगों को उसके लिए लेके चलना है, तब जाकर दोस्तों आप जो गार्ड वाली पोस्ट है उसको हासिल कर पाओगे। तो दोस्तों ट्वेल्थ वाली पोस्ट के लिए 95 प्लस आपका टारगेट रहना चाहिए। और दोस्तों स्टेशन मास्टर वगैरह हो गई जिसमें आपको टाइपिंग देनी है वो पोस्ट होगी, उसके लिए कम से कम आपको 80 से पचासी टारगेट देना है। और जो गार्ड वाली पोस्ट है दोस्तों उसके लिए कम से कम आप लोगों को 95 प्लस टारगेट लेके चलना है, तभी जाकर दोस्तों आप जो N T P C C B two है उसको क्रैक कर पाओगे। दोस्तों कट ऑफ आप लोग को इतनी ही देखने को मिलेगी। अगर जिस भी कैंडिडेट को एक कट ऑफ ज़्यादा लग रही है तो दोस्तों आप बेशक उनको कट ऑफ ज़्यादा लगे, लेकिन इतने ही नंबरों पर आप लोगों का Selection होगा फाइनल। बाकी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को कैटेगरी वाइज बताने वाला हूं कि किस कैटेगरी की कितनी कट ऑफ जा सकती है इन पोस्टों के अंदर भी, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों इतना नंबर आप लोगों को लेकर चलना है अपनी एग्जाम को क्रैक करने के लिए। दोस्तों फाइनल एग्जाम है N T P C C B T two, उसके बाद आप लोगों को कुछ भी नहीं देना, आराम से दोस्तों आप लोगों की ज़िंदगी कट जाएगी। शानदार पोस्ट आती है एनटीपीसी के अंदर, अगर ये पोस्ट अगर मिल गया ये मानो आपकी ज़िंदगी लाइफ सेट हो जाएगी। कुल मिला के दोस्तों ये हैं, इसलिए दोस्तों इसके लिए ज़बरदस्त मेहनत करनी है आप सभी को।
इस एग्जाम को क्रैक करना है कैसे भी करके। दोस्तों जो NTPC CBT 2 है ये 100% अपने फिक्स टाइम पर होने वाला है। ग्रुप डी का जो एग्जाम है उसकी डेट बेशक आगे बढ़ सकती है, लेकिन NTPC CBT 2 अपने फिक्स टाइम पर होगा। तो दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे एक बिल्कुल complete analysis NTPC CBT 2 के बारे में कि जोन वाइज क्या कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिलेगी, कैटेगरी के वाइज क्या कट ऑफ आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे Teligram channel को जरूर ज्वाइन करें। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।